नवस्कार आप देख रहे हैं वीकी नियूज और में दिश्टरो पाध्या है जालोर जिले के सांचोर कस्वे में एक उलका पिंड गिरने से संसनी फैल गई उलका पिंड को देखने के लिए बड़ी संख्या में लोग उमर पड़े बाद में पुलिस ने प्रशास्तने का दिकारियों की उपस्तेती में इसे वहां से अटाकर सुरक्षे रखवाया जानकारी के मताबिक किसी धातू के समान नजर आने वाला ये उलका पिंड दो दसलोव साथ आठाट किलोग्राम भजनी है साचोड थाने दिकारी अर्विंत कुवान ने बताया कि सुवह साथ बजे सूचना विली की गायत्री कॉलेज के निकट बंसाली इस्पताल की तरफ जाने वाले मार्क पर आसमान से तेज गरजना के साथ एक चमतगदार बस्तू नीचे गिरी है इस पर वे मौके पर पहुँचे वा काले रंकी धातू का एक टुकड़ा चमीन में धसा हुआ नजर आया करीब 4-5 फीट की गहराई में चाकर ये टुकड़ा धस गया उस समय टुकड़ा काफी गर्म था बाद में उपखंड अधिकारी और अधिक्षक भी मौके पर पहुँचे उन्होंने बताया कि उलका पिंड है ये काले रंकी चमके ली धातू जैसा नजर आ रहा है मौके पर मौजुद लोगों का कहनाएक उन्होंने आसमान से एक तेच चमक के साथ एक टुकड़े को गर्जना के साथ नीचे गिरते देखा नीचे गिरते ही एक धमा का हुआ इस उलका पिंड के ठंडा होने पर पुलिस ने उसे कांच के एक जार में रखवा दिया है पुलिस का कहना है कि इसे विशेशकों को दिखाये जाएगा सोचे अगर ये उलका पिंड आबादी छेतर में गिरता तो कितना बड़ा हास्ता हो सकता था दरसल आकाश में कभी-कभी एक और से दूसरी और अत्यांत वेग से जाते हुए या प्रती पर गिरते हुए जो पिंड दिखाई देते हैं उन्हें उलका और साधान बोलचाल में तूटते हुए तारे कहते हैं उलकाओं का जो अंश बायू मिंडल में जलने से बचकर प्रती तक बहुंचता है उसे उलका पिंड कहते हैं हरोज रात्री को उलका और गिरत संख्या में देखी जा सकते हैं लेकिन मैसे प्रतिवी पर गिरने वाले पिंडों की संख्या बहुत कम होती है वेग्यानिक दुश्टी से इनका महत बहुत अधिक होता है क्योंकि ये अथी दुरलाव होते हैं इस खबर पर आपकी ख्यारा है कमेंट बॉक्स जोरुबता हैं तेश्वर दुनिया की तमाम खुरू को पाने के लिए देखते हैं विकी रिउस नमस्कार